अस्सलाम वालेकुम। Healthcare Guideline Channel में आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी होस्ट Dr Sheeba Akram। वैसे तो हमारी कोशिश होती है कि हम हर इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो बनाएं, ख़ास तौर पे गायनी से रिलेटेड, लेकिन आजकल ये मसला हमारे व्यूवर्स ने ही हमारे लिए हल कर दिया है। उनकी तरफ से किसी न किसी टॉपिक की फरमाइश आ जाती है और हमारी प्रायोरिटी ये होती है कि हम पहले उनकी फरमाइश को पूरा करें। हमारी एक पेशेंट ये जानना चाहती थी कि ख़वातीन और बच्चियों के ये पीरियड्स जो इर्रेगुलर होते हैं, इसकी वजह क्या है। तो मैंने सोचा चलो आज इसी पे बात करते हैं। आज मैं आपको इसकी कुछ वजूहात बताऊंगी। कुछ वजह तो ऐसी होती हैं जो बिल्कुल नॉर्मल हैं और उसमें परेशान होने की बिल्कुल बात नहीं होती, और कुछ ऐसी हैं जिनका ट्रीटमेंट ज़रूरी है और इसकी एक आध रीज़न जो है वो काफ़ी सीरियस नौइयत की भी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल पीरियड जब आने आते हैं फर्स्ट टाइम, पहली दफ़ा, यानी कि आप यूँ समझिए कि 9 साल की उम्र से लेके 11 साल की उम्र तक ज़्यादातर बच्चियों को पीरियड्स आ जाते हैं। तो इस एज में जब पीरियड्स पहली बार आते हैं तो शुरू का एक साल वो रेगुलर नहीं होते। इसी तरह जब वो बिल्कुल बंद होने पे आते हैं, 45 ईयर से लेके 55 ईयर की जो एज है, उस एज में आकर भी एक दफ़ा पीरियड्स जो हैं वो फिर से बेतरतीब हो जाते हैं और रेगुलर नहीं रहते, और ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, ये बीमारी नहीं है। इसी तरह प्रेगनेंसी के दौरान भी पीरियड नहीं आते और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान भी पीरियड नहीं आते, ये भी नॉर्मल ही होते हैं, मतलब आ भी सकते हैं बीच बीच में, लेकिन उस तरह से वो रेगुलर पीरियड्स नहीं होते। और इसके अलावा गले के अंदर यहाँ पे एक थायराइड ग्लैंड होता है, अगर वो हाइपर स्टेट में चला जाए तो भी पीरियड को अफेक्ट करता है, और अगर वो बिल्कुल काम ना करे और हाइपो स्टेट में आ जाए तो भी वो पीरियड्स को ख़राब कर सकता है। इसी तरह थायराइड के अलावा एक कंडीशन होती है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। हमारे क्लिनिक में आने वाली हर पांचवी पेशेंट पीसीओएस की पेशेंट होती है। इस कंडीशन में डेट ठीक नहीं रहती। पीसीओएस में और थायराइड के केसेस में ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। इसी तरह फाइब्रॉइड यूट्रस एक कंडीशन है, बच्चेदानी में यानी यूट्रस रहम के अंदर जो रसोली होती है उसमें भी डेट का प्रॉब्लम हो सकता है। इसके अलावा कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं और बच्चियां ऐसी होती हैं जिनका वज़न बहुत कम होता है, अंडर वेट होती हैं, उनमें भी डेट का प्रॉब्लम हो सकता है। उसके अलावा आप देखें तो आ, कुछ ख़वातीन बहुत हैवी एक्सरसाइज करती हैं, जैसे कि एथलीट्स हैं, प्लेयर्स हैं, डांसर्स हैं और फील्ड वर्क करने वाली ख़वातीन हैं जो खेतों में काम करती हैं या ज़्यादा उनकी वॉक वगैरह बहुत एक्सेसिव होती है, तो उन ख़वातीन में जिनकी एक्सरसाइज लेवल बहुत ज़्यादा होता है उनकी डेट भी ख़राब हो जाती है।
और एक कंडीशन बहुत सीरियस नौइयत की है, वो है रहम का कैंसर। सर्वाइकल या एंडोमीट्रियल कैंसर ऐसी कंडीशन है जिसको बहुत सीरियस लेना चाहिए। तो ये थी वो वजूहात जिनमें डेट यानी पीरियड्स अक्सर नॉर्मल नहीं रहते, बेतरतीब हो जाते हैं। इसमें आपने ये जान लिया है कि कुछ कंडीशंस बिल्कुल नॉर्मल हैं, कुछ में ट्रीटमेंट की ज़रूरत है और कुछ को बहुत सीरियस लेना चाहिए। देखते रहिए Healthcare Guideline Channel और हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you so very much. Have a great day. अल्लाह हाफिज़।